और छठे अंतर्राष्ट्रिय योग दिवस की आप सभी को बहुत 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 बढ़ाई और शुबकामनाई अंतर्राष्ट्रिय योग दिवस का ये दिन एक प्रकार से एक जुडत्या का दीन है ये विश्व बंदूत्व के संदेश का दीन है ये वन्नेस अभी हुमन्नेस का दीन है जो हमें जोडे साथ लाएं वही तो योग है जो दूनियों को खत्म करे वही तो योग है कोरोना के इस संकट के दौरान दुनिया भर के लोगों का माई लाइफ माई योगा वीडियो ब्लागिंग कंपुटिशन में हिस्सा लेना इस बात को दिखाटा है कि योग के प्रती उत्सा कितना बढ़ रहा है कितना व्यापक है साथियों इस साल अंतर राष्ट्रिय योग दिवस की थीम योगा एट होम एंड योगा विड फैमिली यह तैप हुई है आज हम सब सामोही कारकमों से दूर रहकर गर में ही अपने परिवार के साथ मिलकर योग कर रहे हैं बच्चे हो बड़े हो युवा हो परिवार के बुजुर्ग हो सभी जब एक साथ योग के माद्यम से जुड़ते हैं तो पूरे घर में एक उर्जा का संचार होता है और इसलिए इस बार का योग दिवस अगर मैं दूसरे सब्दों में कहूं तो यह बावात्मग योग का भी दिन है हमारी फैमिली बांडिंग को भी बढ़ाने का दीन है साथ्यों कोरोना पैंडेमिक के कारण आज दुनिया योग की जरुरत को पहले से भी अधिक गंभीरता से मैसूस कर रही है अगर हमारी इम्मिनिटी स्ट्रॉंग हो तो हमें इस बिमारी को हराने में बहुत मदद मिलती है इम्मिनिटी को बढ़ाने के लिए योग की अनेक बीद विद्या है अनेक प्रकार के आसन है वो आसन ऐसे हैं जो हमारे शरीर की स्ट्रेंद को बढ़ाते हैं हमारे मेटाबोलिजम उसको शक्तिशाली करते हैं लेकिन कोवीड नाइंटीन वाइरस खासतोर पर हमारे स्वसंतंत्र यानि की रेस्पिरेटरी सिस्टिम पर अटेक करता है हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टिम को स्टौन करने में जिससे सबसे ज्यादा मदद मिलती है वो है प्रानायम प्रानायम याने एक प्रकार से ब्रिफिंग एक्सरसाइज है तो सामान्य तोर पर अनुलों बिलों प्रानायम यह एक प्रकार से पॉपिलर भी है आप भी जानते हैं और लोग भी जानते हैं करके भी जिखाते हैं यह प्रभावी भी है लेकिन प्रानायम के अनेक प्रकार है इसमें अगर आप प्रानायम को जानने वालों से मिलो गए तो बताएंगे शितली हैं कपाल भाती हैं ब्रामरी है भस्त्री का है बहुत हैं अनुगिनत है अब तो नहीने जुड़ते भी चले जा रहे हैं जो कि यह सभी विधाएं यह तक्नीक हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टीम और इम्यून सिस्टीम दोनों को मजबूत करने में बहुत मदद करती हैं इसलिए आप से मेरा विशे साग्रा है आप आसन करते हो एक्सेसाइज करते हो जो भी करते हो जुरूर करें लेकिन आप प्राणायम को अपने डेली अभ्यास में जरूर शामिल करें और अनुलों बिलों के साथ ही अने जो प्राणायम की टक्नीक्स हैं उसे भी सीखिए उसको सिद्ध कीजिए योग की इन पध्धत्यों का लाब बड़ी संख्या में आज पूरी दुनिया में यह कॉरोना वाइरस से ग्रसी जो लोग हैं वो पेशंट उसका लाब ले भी रहे हैं योग की ताकत से उन्हें इस बिमारी को हराने में मदद मिल रही है साथियों योग से हमें वो आत्मविश्वास और मरोबल भी मिलता है जिससे हम संकटों से जूच सकें और जीत सकें योग से हमें शांती मिलती हैं मानसिक शांती मिलती हैं साइयम और सहन सक्ती भी मिलती है स्वामि विवेकान जी कहां करते थे एक आदर श्वक्ति वो है जो नितांत निर्जन में भी क्रियाशिल रहता है और अध्यतिक गतिसिल में भी संपून शांती का अनुहों करता है। किसी भी व्यक्ति के लिए एक बहुत बड़ी ख्षमता होती है। जब बहुत जादा विपरित परिस्थिती हो तब भी एक्टिव रहना, ठक कर हार न मानना, बैलेंस रहना, ये सारी चीजें योग के माध्यम से हमारे जीवन में स्थान प्राप्त करती हैं, हमारे जीवन को बदल देती हैं, ताकत देती हैं। और इसलिए आपने भी देखा होगा, महसूस किया होगा, योग का साधक कभी संकट में धैर्य नहीं खोता है। योग का अर्थी है, समत्वम योग उच्चते, अर्थात, अनुकुलता, प्रतिकुलता, सभलता, विफलता, सूप, संकट, हर प्रसिति में, समाम रहने, अडिद रहने का नाम, उसी तो योग कहते हैं। Friends, Yoga enhance our quest for a healthier planet. It has immersed as a force for unity and deepens the bounds of humanity. It does not discriminate. It goes beyond race, color, gender, faith and nations. Anybody can embrace Yoga. All you need is some part of your time and empty space. Yoga is giving us not only the physical strength but also mental balance and emotional stability to confidently negotiate the challenges before us. Friends, if we can fine-tune our course of health and hope, the day is not far away when world will witness the success of healthy and happy humanity. Yoga can definitely help us make this happen. साथियों, जब हम योग के माद्यम से समस्याओं के समाधान की बाद कर रहे हैं, दुनिया के कल्यान की बाद कर रहे हैं, तो मैं योगेश्वर कृष्ण के कर्मियोग का भी आपको पुनस्मरन करना चाहता हूँ. गीता में बगवान कर्ष्ण ने योग की व्याख्या करते हुए कहा है, योगह कर्मसु कौशलम, अर्थात, कर्म की कुसलता ही योग है, Efficiency in Action is Yoga, ये मंत्र सदा सरवदा हमें सिखाता है कि योग के द्वारा जीवन में अधीक योग्य बढ़ने की ख्यमता पैदा होती है, अगर हम अपना काम अनुशाशंत से करते हैं, अपना दाइत्व निभाते हैं, तो भी एक तरह का योग ही है, साथियों कर्मयोग का एक विस्तार और है, हमारी यहां कहां गया है युक्त आहार विहारश्य, युक्त चेश्टरश्य कर्मसुख, युक्त स्वपनाव बोधस्य, योगो भवती दुखा, अर्थात, सही खान पान, सही डंग से खेलकूत, सोने जागने की सही आदतें और अपने काम, अपनी डूटीज को सही डंग से करना ही योग है, इसी कर्मियोग से हमें सभी तकलिफों और समश्याओं का समाधान मिलता है, इतना ही नहीं, हमारे यहां निश्काम कर्म को बीना किसी स्वार्थ के सभी का उपकार करने की भावना को भी कर्मियोग कहां गया है, कर्मियोग की यह भावना भारत के रग रग में रची बसी है, जब भी जरूरत पड़ी भारत के इस निश्वार्थ भाव को पूरी दुनिया ने अनुभोग किया है, साथियों, जब हम योग से चलते हैं, कर्मियोग की भावना से चलते हैं, तो व्यक्ति के तौर पर, समाज के तौर पर, देश के तौर पर, हमारी शक्ति भी कई गुना बढ़ जाती है, आज हमें इसी भावना से संकल्प लेना है, हम अपने स्वास्त के लिए, अपनों के स्वास्त के लिए, हर संभव प्रयास करेंगे, एक सजग नागरिक के रुप में, हम परिवार और समाज के रुप में, एक जुट होकर आगे बढ़ेंगे, हम प्रयास करेंगे कि योगा एड होम एंड योगा विद फैमिली को अपने जीवन का हिस्सा बनाए, इस तरव एक दिन के लिए नहीं होना चाहिए, और अगर हम ये करेंगे, तो हम जरूर सफल होंगे, हम जरूर विजय होंगे, इसी विश्वास के साथ आप सभी को फिर से अंतर राष्टिय योग दिवस की अनेक अनेक शुपकामनाए, लोकाहा समस्ता सुखिनो भवन्तु, ओम्